Hello guys, welcome back in this session. दोस्तों डिस्कस कर रहे हैं राजस्थान अध्ययन जो कक्षा दस की पुस्तक है, जिसमें भाग टू दे रखा है। इसमें अब तक हमने तीन अध्यायों के बारे में डिस्कस किया है, जो कि एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखे तो वो वीडियो ज़रूर देखें। और विरासत का जो संरक्षण है ये अध्याय फोर रहेगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट दोस्तों इसके बाद जिस टॉपिक पर डिस्कशन करेंगे वो रहेगा राष्ट्रीय उद्यान एवं वन्य जीव अभ्यारण्य, जहाँ से एक क्वेश्चन पुटअप होने की पूरी पूरी संभावनाएं रहती है। दोस्तों इस अध्याय में जिसे हम विरासत का संरक्षण कहते हैं, अध्याय फोर रहेगा। इसमें जिन प्रश्नों पर हम डिस्कस कर रहे हैं उनके बारे में अध्ययन करें तो इससे पहले हमने जो टॉपिक्स पढ़े हैं, जैसे साहित्य पढ़ा है, राजस्थानी साहित्य पढ़ा है, राजस्थान की स्थापत्य कला के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें हमने दुर्ग के बारे में देखा है। आज हम मंदिरों के बारे में डिस्कस करेंगे या फिर राजप्रासाद जो है उनके बारे में डिस्कस करेंगे। एग्जाम की दृष्टि से ये इम्पोर्टेंट हो सकता है आपके। छतरियाँ भी होगा, बावड़ियाँ भी होगा और प्रमुख जिलों के बारे में भी डिस्कस करेंगे। जिले जो है ये हमने पिछले वीडियो में भी पढ़ी, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसी के साथ शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। वीडियो अगर पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। पिछले वीडियो में हमने दुर्गों के बारे में डिस्कस किया था और अंतिम जो दुर्ग रहा था दोस्तों वो रहा था भरतपुर का दुर्ग। भरतपुर के दुर्ग के बारे में हमने डिस्कस किया। इसमें विशाल आठ बुर्जें थी। सबसे प्रमुख जवाहर बुर्ज थी। महाराजा जवाहर सिंह ने दिल्ली फतेह के स्मारक में इसको बनवाया था। फतेह बुर्ज अंग्रेजों के फतेह के स्मारक के रूप में 1806 में बनाई गई थी। यह दुर्ग स्थल दुर्गों की श्रेणी में विश्व का प्रथम दुर्ग है। दुर्ग में कई दर्शनीय महल है। सत्रह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को मत्स्य संघ का उद्घाटन भी यहीं पर हुआ। इसी के साथ बात करें दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे राजप्रसाद के बारे में, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से। राजप्रसाद के बारे में डिस्कस करें तो राजस्थान में राजाओं, महाराजाओं, सामंतों, ठिकानेदारों आदि ने अपने निवास के लिए महलों का निर्माण करवाए थे। उनमें कुछ नष्ट हो गए तथा कुछ स्थानों के महल सुरक्षित है। बैराठ जयपुर की बात करें, नागदा उदयपुर की, राजौरगढ़ और भीनमाल, जालोर आदि स्थानों के महल नष्ट हो गए। फिर भी जोधपुर, उदयपुर, बीकानेर, अलवर, कोटा, बूंदी, करौली, जयपुर के महल सुरक्षित है और उनमें उनके वंशज रहते हैं। मुगलों के संपर्क से पूर्व राजमहल सादगीपूर्ण तथा छोटे छोटे कमरे वाले होते थे। जब राजस्थान के राजाओं का संपर्क मुगलों से हुआ तब नई विद्या का प्रयोग प्रारंभ हुआ। अब महलों में जलाशय, फुहारे, उपवन, बाग बगीचे, तोपखाना, शस्त्रागार, गवाक्ष, झरोखे, रंग महल आदि बनाए जाने लगे। इस समय के प्रासादों का स्थापत्य कला उत्कृष्ट था। इसी के साथ शुरुआत करते हैं उदयपुर के महल के साथ।
उदयपुर में महल के बारे में अध्ययन करें तो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि उदयपुर से कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप होते हैं और उदयपुर जो है ये मेवाड़ के शासनकाल में काफ़ी ज़्यादा प्रभावशाली क्षेत्र रहा है। उदयपुर के राजमहल के बारे में फर्ग्यूसन लिखता है कि राजपूताने का यह सबसे बड़ा महल है तथा लंदन के विंडसर महल की तरह विशाल है। तो ये उदयपुर का महल फर्ग्यूसन की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। किससे सबसे बड़ा महल है? राजपूताने का सबसे बड़ा महल, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। और लंदन का विंडसर महल की तरह विशाल है, तो ये इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। करौली के राजमहल के बारे में डिस्कस करें तो करौली का जो राजमहल है ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। क्यों हो सकता है कि ये एक महल, यह महल एक विशाल परकोटे से घिरा हुआ है। अब परकोटे से घिरा हुआ विशाल महल कहाँ स्थित है? तो ये करौली में स्थित है। इसमें भित्ति चित्रों का अच्छा अंकन है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट। भित्ति चित्रों से अंकन अंकित या फिर भित्ति चित्रों से निर्मित कौन सा महल काफ़ी ज़्यादा चर्चित है, प्रसिद्ध रहेगा, तो वो करौली का राजमहल रहेगा। इसमें सफ़ेद चंदन से महकने वाले उद्यान के 50 चंदन के वृक्ष है, तो यहीं से ये टॉप ऑफ क्वेश्चन ये भी हो सकता है। तो तीन क्वेश्चन यहाँ पर निकल के आए हैं और तीन क्वेश्चन ये उदयपुर महल से निकल के आए हैं। क्या आया है? राजपुताने का सबसे बड़ा महल। इसी के साथ क्या कहता है फर्ग्यूसन? फर्ग्यूसन कहता है कि ये लंदन के विंडसर महल की तरह दिखता है। और इसी के साथ करौली के बारे में अध्ययन करें तो विशाल परकोटे से घिरा हुआ भित्ति चित्रों का अच्छा अंकन कहाँ स्थित है और सफ़ेद चंदन के महकने वाले उद्यान और 50 चंदन के वृक्ष किस किन महलों में देखने को मिलते हैं, तो वो करौली के राजमहलों के अंदर देखने को मिलते हैं। कोटा का हवा महल, कोटा के हवा महल के बारे में डिस्कस करें, यह भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। यह कोटा के गढ़ के पास निर्मित हवा महल हिंदू स्थापत्य कला का सुंदर नमूना है, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। हिंदू स्थापत्य कला का सुंदर नमूना हवा महल कहाँ स्थित है, तो ये कोटा के अंदर स्थित है। और वर्तमान जो हवा महल है जयपुर के अंदर, ये बात करें दोस्तों, ये हिंदू मुगल शैली के अंदर निर्मित है, जो कि हमें जय जय जयपुर में देखने को मिलता है। हिंदू मुस्लिम शैली में अगर पूछा जाए तो वो जयपुर का हवा महल रहेगा और हिंदू स्थापत्य कला का सुंदर नमूना हवा महल कहाँ स्थित है, तो ये कोटा के अंदर स्थित है। इस प्रकार क्वेश्चन को किसी भी प्रकार से मोड़ा घुमाया जा सकता है, जो कि हमने कई गाइड्स में नहीं पढ़ा है। ये NCERT इसीलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि क्वेश्चन हमेशा NCERT से बनाए जाते हैं। नेक्स्ट दोस्तों डिस्कस करें, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, जग जय निवास महल।
जय निवास या फिर इसे कहा जाता है जग निवास, इसके बारे में डिस्कस करें दोस्तों तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्यों है इम्पोर्टेंट, आइए डिस्कस करते हैं। महाराजा जय सिंह द्वारा निर्मित राजप्रसाद जय निवास कहलाता है, ये जयपुर में स्थित है। इसे अब सिटी पैलेस भी कहा जाता है। तो जय निवास महल को वर्तमान में सिटी पैलेस कहा जाता है। इसका मुख्य द्वार त्रिपोलिया कहलाता है। ये दरवाज़ा केवल पूर्व महाराजा के, कौन दोस्तों, ये जो दरवाज़ा है ये केवल पूर्व महाराजा के लिए गणगौर की सवारी के लिए ही खोला जाता है। इसमें यूरोपीय तथा भारतीय भवन निर्माण पद्धति का मिश्रण है। तो ये जय निवास महल से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, यूरोपियन एंड जो भारतीय पद्धति है उसका मिश्रण किस महल में देखने को मिलता है? इसी परिवार में सवाई माधो सिंह द्वारा निर्मित मुबारक महल भी है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है स्थापत्य कला की दृष्टि से। इसी के साथ हवा महल जयपुर के बारे में डिस्कस करें तो इसका निर्माण सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में हवा महल पिरामिड आकृति का है। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। इसमें छोटी छोटी खिड़कियाँ हैं, इसीलिए इसे हवा महल कहा जाता है। तलहटी महल, मेहरानगढ़ की तलहटी में विशाल चट्टान पर राजा सूर सिंह ने अपनी रानी सौभाग्य देवी के लिए महलों का निर्माण करवाया, जो क्या कहलाए? तलहटी महल, जो कि मेहरानगढ़ जोधपुर में अवस्थित है। विशाल चट्टान के ऊपर राजा सूर सिंह ने सौभाग्य देवी के लिए महलों का निर्माण करवाया, जो तलहटी महल कहलाते हैं, जो कि आपको विभिन्न गाइडों में देखने को नहीं मिलते हैं। अब दोस्तों बात करें तो उम्मेद महल और एग्जाम की दृष्टि से यहाँ क्वेश्चन न बने ऐसा हो ही नहीं सकता। अगर महलों से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है तो ये मोस्ट ऑफ इम्पोर्टेंट रहता है। उम्मेद महल, इसे क्या कहा जाता है? इसे चित्र पैलेस कहा जाता है या फिर चित्र महल कहा जाता है। ये आधुनिक महल है, इसीलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। उन्नीस सौ उनतीस में राजा उम्मेद सिंह ने बनवाया था। इसमें पाँच सितारा होटल भी चलता है। तो फाइव स्टार होटल कौन सा है? उम्मेद महल या फिर चित्र पैलेस। हेरिटेज होटल के रूप में विकसित है, ये जोधपुर में स्थित है। तो हेरिटेज होटल के रूप में उम्मेद भवन या फिर उम्मेद महल वर्तमान में संचालित है। राई का बाग पैलेस, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। राई का बाग पैलेस के बारे में अध्ययन करें तो जोधपुर में स्थित इस महल को राजा जसवंत सिंह प्रथम की रानी हाड़ीजी ने सोलह ईस्वी में बनवाया था। अठारह में दयानंद सरस्वती ने इसी महल में बैठकर राजा को उपदेश दिया था। तो इसी वजह से ये राई का जो बाग है, पैलेस है, ये इम्पोर्टेंट हो जाता है। किसने निर्माण करवाया? रानी हाड़ी जी ने। और किसकी पत्नी थी? जसवंत सिंह प्रथम की। और दयानंद सरस्वती किस महल में ठहरे थे अठारह में? तो वो राई का बाग पैलेस जोधपुर में, जहाँ पर राजा को इसने उन्होंने उपदेश दिए थे।
अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा वो है काष्ठ प्रसाद। काष्ठ प्रसाद के बारे में अध्ययन करें तो यह झालावाड़ में स्थित लकड़ी से निर्मित महल राजा राजेंद्र सिंह ने 1936 ईस्वी में बनाया था। यह 3500 वर्ग फुट में फैला हुआ है। तो काष्ठ प्रसाद कहाँ पर है? झालावाड़ में। किसने बनवाया? राजेंद्र सिंह ने 1936 ईस्वी में। बूंदी के राजमहल, यहाँ के राजमहल राजस्थान में महलों में अपने विशिष्ट स्थान रखते हैं। जिस राजा ने जिस महल का निर्माण करवाया उसके नाम लिखे हुए हैं। यहाँ पर प्राचीन समय की पानी जो घड़ी लगी हुई है तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। प्राचीन समय की पानी की घड़ी कहाँ लगी है तो बूंदी के राजमहल में लगी हुई है। मंदिर शिल्प के बारे में डिस्कस करें तो दोस्तों ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। मंदिर शिल्प, मंदिर शिल्प के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। राजस्थान में मंदिर निर्माण के प्रमाण सातवीं शताब्दी से पूर्व से मिलते हैं। मंदिर शिल्प का चरमोत्कर्ष राजस्थान में आठवीं से ग्यारहवीं शताब्दी के मध्य देखा जा सकता है। तो सीधा सा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, राजस्थान में मंदिर शिल्प का जो उत्कृष्ट प्रदर्शन है वो कौन सी शताब्दी में मिलता है? तो वो आठवीं से ग्यारहवीं शताब्दी के मध्य। राजस्थान में झालरापाटन का शीतलेश्वर महादेव मंदिर जिसके पास निर्माण तिथि है, ये झालरापाटन में शीतलेश्वर महादेव मंदिर है। आठवीं से बारहवीं सदी तक का काल गुर्जर प्रतिहारों का रहा। मंदिर शिल्प निर्माण की दृष्टि से यह काल राजस्थान का स्वर्ण युग है। राजस्थान का मंदिर शिल्प की दृष्टि से कौन सा स्वर्ण युग रहा? तो वो गुर्जर प्रतिहार जो युग रहा, शासन रहा। मंडोर, मेड़ता, जालोर गुर्जर प्रतिहारों के नेतृत्व में जो कला आंदोलन विकसित हुआ वह महामारू शैली कहलाया। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारे ही इंपॉर्टेंट हो रहे हैं, ये भी इंपॉर्टेंट देखा जा सकता है। चरमोत्कर्ष और शीतलेश्वर महादेव मंदिर कहाँ पर है? इसी के साथ आठवीं से बारहवीं सदी तक कौन सा किन का समय रहा गुर्जर प्रतिहारों का, और ये क्या कहलाया? ये स्वर्ण युग कहलाया मंदिर स्थापत्य कला की दृष्टि से। और इन दो इनके द्वारा विकसित कला क्या कहलाई? तो ये महामारू कला कहलाई या फिर महामारू शैली कहलाई। इसी के साथ बात करें तो इस शैली का विस्तार मरु प्रदेश से निकलकर आभानेरी यानी बांदीकुई, चित्तौड़, बांडोली इस वंश के शासक धार्मिक सहिष्णु एवं कला अनुरागी थे, इसलिए इस काल में शैव, वैष्णव, शाक्त, जैन मंदिरों का निर्माण बहुताय में हुआ। तो यहाँ से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो मैंने आपके साथ डिस्कस किया है। इसी के साथ बात करें तो इस शैली में प्रमुख केंद्र चित्तौड़, ओसिया और आभानेरी। ओसिया में बौद्ध कला, जैन कला तथा गुप्त काल के कला के गुर्जर प्रतिहार काल के समन्वय देखने को मिलते हैं। खजुराहो में मंदिर कला का जो उत्कर्ष मिला है उसका आधार प्रतिहारकालीन गुर्जर मारू अथवा महामारू शैली ने ही तैयार किया है। अलवर जिले के मंदिरों की श्रृंखला दसवीं शताब्दी की है। हिंदू मंदिरों के साथ जैन मंदिरों का भी निर्माण करवाया गया है।
ओसिया में गुर्जर प्रतिहार शासक वत्सराज ने आठवीं शताब्दी में जो महावीर का जैन मंदिर बनवाया, वह अब तक का प्राचीनतम जैन मंदिर है। तो राजस्थान में प्राचीनतम जैन मंदिर कौन सा है? तो वो ओसिया में स्थित है। गुर्जर प्रतिहार शासक वत्सराज ने इसका निर्माण करवाया और यह महावीर जी का जैन मंदिर है आठवीं शताब्दी का। इसी के साथ माउंट आबू के देलवाड़ा जैन मंदिर वास्तुकला के बेजोड़ नमूने हैं। बारहवीं से सोलहवीं शताब्दी के मध्य निर्मित मंदिर सुंदर सुरक्षा की दृष्टि से दुर्गों से ही बनते रहे ताकि शत्रु को सुरक्षित रख सके। सत्रहवीं शताब्दी और उसके बाद मुगल शासकों के डर से उत्तरी भारत में मठों, मंदिरों के आचार्य, पुजारी, देवी मूर्तियों को लेकर राजाओं के आश्रय पाने के अभिप्राय से राजस्थान में आ गए। इसमें राधा वल्लभ निम्बारक पुष्टि मार्ग के आचार्य विशेष उल्लेखनीय है। इस क्रम में इस विचारधाराओं के मंदिर सिहाड़, नाथद्वारा, कांकरोली, चारभुजा, कोटा, डूंगरपुर एवं जयपुर आदि स्थानों पर बनवाए गए। इस प्रकार मंदिर स्थापत्य कला के राजस्थान में उद्भव अद्भुत विरासत है, जिसमें देखने और अध्ययन करने विदेशों के कला मर्मज्ञ विद्वान जन साधा राजस्थान आते रहते हैं। मूर्ति कला में आभानेरी, अटरू, आबू, नागदा, चित्तौड़, किराड़, किराड़ू, ओसिया, सीकर आदि स्थानों पर अर्नाश्री नृत्य एवं मातृकाएँ मूर्तियाँ दर्शनीय है। गुप्त एवं गुप्तोत्तर काल में राजस्थान की मूर्ति शिल्प में नवीन भरतपुर, बेराट, डूंगरपुर आदि स्थानों में शिव, विष्णु, यक्ष आदि की मूर्तियाँ प्राप्त हुई है। भरतपुर की बलद बदलदेव की 27 फुट ऊंची मूर्ति इस कला का उद्भव अद्भुत उदाहरण है। गुर्जर प्रतिहारों का काल देवी देवताओं की मूर्तियों में माधुर्य, कोमलता के साथ शक्ति व शौर्य का मिश्रण मिलता है। उदयपुर में नागदा का सास बहु मंदिर की लक्षण कला अति उत्तम है। ओसिया के मंदिरों एक आभीर कन्या का अंकन दर्शनीय है। अर्थुना बांसवाड़ा में गांव में शिल्प व स्थापत्य कला का प्राचीन खजाना खेतों में बिखरा पड़ा है। यह पुरातात्विक व धरोहर की दृष्टि से दृष्टिकोण से अत्यंत महत्वपूर्ण है। यहाँ शिव मंदिर ऐसे ही आभानेरी बांदीकुई का स्थापत्य अवशेष मूर्तियों और चारों ओर बिखरा पड़ा है, जहाँ पर हर्षट माता का मंदिर है। नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे राजस्थान के जो प्रमुख मंदिर है, कहाँ कहाँ पर कौन कौन से मंदिर स्थित है उनके बारे में। राजस्थान के जो प्रसिद्ध मंदिर है। आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। Thank you, have a nice day.